Snowball sampling, snowball जो Sampling है ये है non probability type of sampling. मतलब शुरुआत में हमें नहीं पता होता, पर आगे बढ़ते बढ़ते हम नया डाटा कलेक्ट करने लग जाते हैं। In this method starting point is the pre existing data of targeted sample. जो पहले से पता है बस उससे शुरुआत करते हैं और चीज़ें आगे जुड़ती चली जाती हैं। जैसे कि ड्रग एडिक्ट है कोई, तो हमें पता है, एक कुछ लोगों को पता है, तो आगे उन उनसे पूछ पूछ के हम बहुत सारे लोगों तक पहुँच जाते हैं। तो ये है स्नोबॉल Sampling. इसमें स्टार्टिंग पॉइंट जो है प्री एग्जिस्टिंग डाटा, हमें जिसका पहले से पता है उन पे स्टडी करते हैं, फिर वो दूसरे के बारे में बताते हैं। It is useful when target population can not be easily located. देखो, हम पहले वाली जितनी भी Sampling थी उसमें आसानी से हमें पॉपुलेशन मिल रही थी, डाटा मिल रहा था, सैंपल मिल रहे थे। बट जो स्नोबॉल Sampling वहाँ होती है जहाँ पर डाटा इजीली नहीं मिलता, जैसे ड्रग एडिक्ट है तो वो पहले ही छुप के रहेंगे, या ड्रग सप्लायर है तो इलीगल काम करने वाले पहले ही छिप के रहेंगे। तो इसमें जो टारगेटेड पॉपुलेशन है उसे इसलिए लोकेट करना मुमकिन नहीं है, तो वहाँ पर ये Sampling होगी। जैसे कि drug addict may lead to information about others. अगर हमने एक को पकड़ लिया तो दूसरे के बारे में बताएगा तो हमें पता लग जाएगा। फिर एडवांटेज है, कॉस्ट ज़्यादा हाई नहीं है इसमें। और सबसे बड़ी एडवांटेज ये है कि ये जो यूज़फुल है किसके लिए, फिर लोकेटिंग रेयर पॉपुलेशन। देखो, हम इसमें कुछ अलग टाइप के केस ही इसमें स्टडी करते हैं स्नोबॉल में, क्योंकि पहले से हमें ये सब का नहीं पता होता, बस शुरुआत में कुछ चीज़ें पता होती हैं, फिर बाद में सब चीज़ें पता लगती हैं। सैंपल कलेक्शन के लिए सैंपल भी नहीं मिलता पहले, तो जो रेयर पॉपुलेशन है उसे पता करने के लिए इस टाइप की Sampling होती है। ये क्वालिटेटिव रिसर्च में यूज़फुल है, क्वांटिटी नहीं क्वालिटेटिव। इसमें डीप पता करना होता है, डीप नॉलेज होनी चाहिए, डीप स्टडी की जाती है। डिसएडवांटेज है कि ये इंडिपेंडेंट नहीं है, डिपेंड कर रही है नेक्स्ट स्टेप के ऊपर। Representativeness of the sample is not guaranteed. जो सैंपल को, जो सैंपल हमने लिया है ये इस चीज़ को नहीं बताता कि जो उसके अंदर आने वाले सारी पॉपुलेशन है वो उसके जैसी ही होगी। तो Sampling का मतलब कहीं ना कहीं ख़त्म हो जाता है इससे। तो ये डिसएडवांटेज है ये।